तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस महा मैराथन क्लास में। जी हाँ, आज का ये वीडियो मैराथन वीडियो है। किस चीज़ का? तो क्लास टेंथ के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। आज का ये जो वीडियो है ना, ये आप लोगों के लिए एग्ज़ाम डोज के समान है। मतलब कि जिस तरह आप दवाई का डोज लेते हैं ताकि आप लोग की तबीयत ठीक हो जाए, उसी तरह आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा से जाए, एकदम ज़बरदस्त जाए, तो उसके लिए ये एक जो वीडियो है ना आप लोगों के लिए एग्ज़ाम डोज है। यानी कि इस वीडियो को देख कर जाना है। अगर आप इस वीडियो को नहीं देख कर जाते हैं ना तो समझिए कि आप ज़िंदगी भर पछताएंगे, क्योंकि आज के इस वीडियो में पूरा टेंथ क्लास के उर्दू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। टेंथ क्लास के उर्दू का जो दरख्शा का किताब है ना, उसमें हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का पूरा निचोड़ निकाल कर ये क्वेश्चन तैयार किया गया है, ठीक है ना। प्लस हमारा खुद का अनुभव है। देखिए, गेस क्वेश्चन कर बनाना इतना आसान काम नहीं होता है। अभी ट्वेल्थ वालों का जितना भी मैं ट्वेल्थ वालों का भी एग्ज़ाम हुआ है ना, आप लोग उन लोगों का रिव्यू देखिएगा, मतलब कि दिल खुश हो गया। मतलब क्या ज़बरदस्त रिव्यू, मतलब वाकई में जितना भी मैं ट्वेल्थ वालों का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कराई थी वन शॉट वीडियो में, यानी कि मैराथन वीडियो के ज़रिए, वो सारे क्वेश्चन से आप फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला था। स्टूडेंट तो काफ़ी खुश है। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है ना, तो अभी भी स्टूडेंट का रिव्यू कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में पड़ा हुआ है, भरा पड़ा है, आप लोग जाकर देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी वजह से जितने भी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी हैं, अभी आप लोग का एग्जाम हुआ नहीं है, तो एग्जाम होने से पहले ही मैं आप लोग को कह दे रही हूँ कि जितना भी मैं आप लोग को ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा रही हूँ, एक भी वीडियो आप लोग को मिस नहीं करना है और एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है, ठीक है। टेंथ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो रिटर्न क्वेश्चन होता है ना, एक ही वीडियो में मतलब जितना भी रिटर्न क्वेश्चन है वो कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आप लोग वो जो टेंथ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैराथन वीडियो है ना, उसको देखकर ज़रूर जाइएगा। उसमें पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन एक ही वीडियो में कंप्लीट कराया गया है, ठीक है। और आज के इस वीडियो में पूरा टेंथ क्लास के उर्दू का दरख्शा का जो बुक है ना, उसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है सारा। मतलब कि जो आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे ना, इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से रहेंगे, इससे बाहर नहीं रहेंगे, ठीक है। ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप लोग वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा, बिना स्किप किए हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड होना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, क्योंकि यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए इतना ज़्यादा मेहनत किया जा रहा है, तो फिर आप लोगों की भी तो जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग लाइक शेयर करें, ठीक है ना। तो वैसे भी लाइक एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार कर दे और जितना दिल चाहे उतना बार शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है। अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन दोस्त रिश्तेदार जितने भी हैं, चारों तरफ जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। So now without any delay let's go to start. हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। और उससे पहले जैसा कि देखिए यहाँ पर लिखा है कि ये ऑब्जेक्टिव का सैलाब है, यानी कि इसमें सभी तरह का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा की किताब से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है वो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। और इसका पीडीएफ आप लोग को फ्री में टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, तो आप लोग टेलीग्राम से ज़रूर जुड़कर पीडीएफ ले लीजिएगा ताकि आप लोगों का प्रैक्टिस भी हुआ रहे। आज के इस वीडियो में सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए, हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए और उसके बाद से पीडीएफ जब आप लोगों को मिल जाएगा तो पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन आप लोग के फाइनल एग्जाम में रहेंगे वो यहीं से रहेंगे, यानी कि प्रश्न यहीं से रहेंगे। सारा क्वेश्चन इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछे जाएंगे आप लोगों के फाइनल एग्जाम में, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो जितने भी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी हैं, बी रेडी, तैयार हो जाइए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के लिए। पूरा किताब का निचोड़ है और प्लस हमारा अनुभव, मतलब जिस तरह के क्वेश्चन bihar board सेट करता है टेंथ क्लास का जब फाइनल एग्जाम होता है तो जिस तरह के क्वेश्चन सेट करता है, क्वेश्चन का जो लेवल होता है और अभी आप लोग का जो एग्ज़ाम होने वाला है उस हिसाब से हमारा जो अनुभव निकल कर आता है और पूरे किताब का निचोड़ जो निकल कर आता है वो सारा इसमें शामिल है, ठीक है ना। तो चलिए देखिए, लिखा हुआ है क्लास टेंथ उर्दू तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो ये देखिए, ये रहा सबसे पहला प्रश्न, सबसे पहला सवाल है और स्टार्टिंग से आप लोगों को अंत तक देखना है, बीच में वीडियो को छोड़कर नहीं भागना है, स्किप नहीं करना है, वीडियो को लगातार देखते रहना है और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोगों को कमांड करना है। पूरा तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आप लोगों को हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का खुद से आंसर बताना है और फिर कमेंट में लिख कर बताना है कि आप लोग तीन सौ ऑब्जेक्टिव में से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, क्योंकि पूरे बुक का जो निचोड़ निकाला गया है ना उससे टोटल तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार हुआ है, ठीक है। इन्हीं तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे। तो आप लोगों को लगातार जुड़े रहना है और हर एक क्वेश्चन का आंसर देना है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए। ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ अड़तीस, बी में उन्नीस सौ उनतालीस, सी में उन्नीस सौ चालीस और डी में है उन्नीस सौ इकतालीस। इसका जो सही जवाब होगा, क्योंकि पहले ही चैप्टर का पहला क्वेश्चन है ये, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तीस इज़ द करेक्ट आंसर. दूसरा सवाल है कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है। मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद मन में ही सोच लीजिए और तब मैं सही आंसर बता रही हूँ तो आप लोग मिलाइए और लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि तीन सौ में से आप लोग का कितना सही हुआ है, ठीक है। और जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग का गलत हो जाता है उसी वक्त उस क्वेश्चन का सही आंसर याद करते चलना है। शबनम कमाली का रियल नेम कौन नहीं जानता है, वो है मुस्तफ़ा रज़ा। तो option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन है कि शबनम कमाली किस ज़िला में पैदा हुए। तो शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी सीतामढ़ी जिला में। Sitamarhi option number B is the correct answer, ठीक है, सीतामढ़ी। क्वेश्चन नंबर फोर है कि कायनात की तख्लीक किसने की। ये तो बहुत हलवा क्वेश्चन है, इससे आसान सवाल तो इस दुनिया में हो ही नहीं सकता है और इतना आसान सवाल भी आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। कायनात की तख्लीक खुदा ने की है, ऊपर वाले अल्लाह ताला ने किया है, तो option number C is the correct answer. Question number five है कि शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है। तो शबनम कमाली का तखल्लुस है शबनम, ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, तो ये हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला सवाल है, सवाल नंबर सिक्स कि शबनम कमाली का ताल्लुक किस रियासत से है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है बहुत बार, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number D, Bihar is the correct answer. Question number seven है कि सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम, सेकंड चैप्टर आ गया और उसका ये पहला क्वेश्चन है। सुहैल अजीम आबादी का बचपन का नाम था मुजीबुर रहमान, तो सात का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। यानी कि ये क्वेश्चन जो है ना बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है, मतलब तीन चार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखिएगा। सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम मुजीबुर रहमान, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट है कि सुहैल अजीम आबादी का तखल्लुस क्या था? तो इनका जो तखल्लुस था वो था सुहैल, तो सही जवाब option number A. Question number nine है कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश हुई थी कहाँ? जी हाँ, पटना में, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस कि सुहैल अजीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम क्या था? What is the right answer of this question? फटाफट बताइए। सुहैल अजीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए यानी कि कहानी की किताब का नाम बताना है, और इसका जो सही आंसर होगा, राइट आंसर, वो होगा ऑप्शन नंबर सी, चार चेहरे। याद रखिएगा, ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि सुहैल अजीम आबादी की पैदाइश कब हुई? तो सुहैल अजीम आबादी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर बी में है उन्नीस सौ ग्यारह, धीरे से टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि सुहैल साहब का आबाई वतन क्या था? तो उनका आबाई वतन था पटना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि सुहैल अजीम आबादी ने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? ऑप्शन ए में है अपने गांव के स्कूल से, बी में है मदरसा शमसुल हुदा से, सी में अपने गांव के मुअल्लिम से और डी में है मदरसा इमदादिया से। सही जवाब क्या होगा इसका? जो सही जवाब होगा ना वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अपने गांव के एक मुअल्लिम से ये इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा हासिल किए थे। अगला प्रश्न है कि कितने साल की उम्र में सुहैल साहब के वालिद का इंतकाल हो गया, यानी कि उनकी मौत हो गई? तो जब सुहैल अजीम आबादी एक ही साल के थे ना तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया था, ठीक है, option number A. Question number पंद्रह है कि सुहैल अजीम आबादी की मुलाजमत कहाँ हुई, यानी कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ मुलाजमत की, कहाँ नौकरी किए थे? ऑप्शन ए में है मदरसा में, बी में ऑल इंडिया रेडियो में और सी में है फ़ौज में और डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B, All India Radio में सुहैल अजीम आबादी जो है मुलाजमत किए थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि सुहैल अजीम आबादी का पहला मजमुआ चार चेहरे कब शाये हुआ? तो ये जो शाये हुआ था यानी कि प्रकाशित हुआ था आज़ादी के बाद प्रकाशित हुआ था, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। मैं फटाफट आप लोग को करा रही हूँ, आप लोग फटाफट आंसर भी देते चलिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सेवन में बोल रही हूँ, सेवनटीन कि सुहैल अजीम आबादी के एक नाविल का नाम क्या है? एक नाविल का नाम आपको बताना है। ऑप्शन ए में है आँख मिचोली, हालांकि यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, आँख मिचोली इस तरह से लिखा जाता है, मिचोली, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उर्दू टाइपिंग में थोड़ी बहुत तो मिस्टेक होती ही रहती है।
आँख मिचोली ऑप्शन ए में है, बी में है पूस की रात, सी में है आदमी के रूप और डी में है बेजड़ के पौधे। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, बेजड़ के पौधे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन कि सुहैल अजीमाबादी की अफसानवी मजमुए की तादाद कितनी है, यानी कि टोटल इनके कितने अफसाना कहानी की किताब हैं। ऑप्शन ए में है सौ, बी में है एक सौ पच्चीस, सी में है डेढ़ सौ और डी में है एक सौ पचहत्तर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ पच्चीस। तकरीबन एक सौ पच्चीस अफसानवी मजमुए की तादाद है किसकी? तो सुहैल अजीमाबादी की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि सुहैल साहब का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अस्सी में, option number A. Question number बीस है कि सुहैल अजीमाबादी किस अखबार का इजरा किए थे? तो ऑप्शन ए में तो अल हलाल दिया है, बी में अल बलाग दिया है, सी में साथी दिया है और डी में उफ़्क दिया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी साथी। साथी नाम की अखबार का ये इजरा किए थे, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? सी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि फ़रार किसका अफसाना है? फ़रार जो कहानी है ये किसका लिखा हुआ कहानी है? बहुत ही हलवा क्वेश्चन है ये, doctor Mohammad Mohsin, option number A ही हो जाएगा सही जवाब। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का ही अफसाना है फ़रार। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार कौन है, यानी कि मेन कैरेक्टर। क्या फहमीदा है या फिर हमीदा है या फिर महमूद है या फिर सिराज है? तो जी हाँ, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा महमूद। अफसाना फ़रार का जो मरकज़ी किरदार मेन कैरेक्टर है, हीरो आप कह सकते हैं, वो है महमूद। पूरी कहानी तो मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, पूरा चैप्टर, हर एक चैप्टर को कंप्लीट कराई हूँ। तो अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा पढ़ रखा है तो अभी तो चैप्टर कंप्लीट करने का टाइम ही नहीं है, लेकिन हाँ आप ये कह सकते हैं कि आज के इस वीडियो में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ इसको आप लोग कंप्लीट देखिए, एक भी मतलब क्वेश्चन को मिस मत कीजिए, स्किप मत कीजिए, हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए, तो आप लोगों का एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। बस आप लोगों को लगातार देखना है और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करना है। क्वेश्चन नंबर तेईस आ चुका है आप लोग के स्क्रीन के ऊपर कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ दस में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी। वीडियो अच्छा लग रहा है, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो लाइक कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए है तो लाइक करके जाहिर करें कि हाँ हमें मज़ा आ रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है, हमें समझ में आ रहा है, तो लाइक बनता है, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस जर्नी, इस महामैराथन के सफ़र में जुड़ जाए, क्योंकि ये तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का महामैराथन है, पूरे टेंथ क्लास के उर्दू का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का महामैराथन है। तो सभी को इस सफ़र में जोड़िए, इस जर्नी में जोड़िए, ठीक है ना। ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। मैं आप लोगों को ये महामैराथन क्लास करा रही हूँ तो आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप सभी लोगों तक शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और इस सफ़र में सभी को जोड़ें, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? यहाँ पर सिर्फ नहीं रहेगा, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? तो उनकी पैदाइश हुई रहती है पटना में, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि मोहसिन साहब के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है मोहम्मद सैयद मोहम्मद रशीद, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब, सैयद मोहम्मद रशीद। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन किसके प्रोफेसर थे? ये तो आप लोगों को क्वेश्चन पढ़ के ही डायरेक्ट आंसर याद आ जाना चाहिए, इसमें तो ऑप्शन की ज़रूरत ही नहीं है। सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है नफ्सियात के प्रोफेसर थे, यानी कि साइकोलॉजी के, तो ऑप्शन नंबर सी में है नफ्सियात, धीरे से टिक कर देना है आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, हालांकि ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, जितना भी ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें भी मैं आप लोगों को जो इंपॉर्टेंट बता दे रही हूँ वो तो सबसे ज़्यादा मस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसको आप लोगों को अभी के अभी याद ही कर लेना है, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था दो हज़ार दो में, ऑप्शन नंबर सी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? तो नफ्सियात, नफ्सियात की प्रोफेसर ही थे, तो option number C is the correct answer. नफ्सियात का मतलब क्या होता है? साइकोलॉजी, आप लोगों को बताई भी हूँ, पढ़ाई भी हूँ पूरा चैप्टर। नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? देखिए जो लोग हमसे चैप्टर पढ़े हैं और हर एक चैप्टर को कंप्लीट किए हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि उनका एक भी क्वेश्चन जो है ना छूट नहीं रहा होगा, मतलब कि हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग लगा रहे होंगे। अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है और आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन एकदम हलवा लग रहा है ना, तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं, क्योंकि जितना भी चैप्टर पढ़ा रही हूँ, पढ़ा चुकी हूँ मैं आप लोगों को, हर एक चैप्टर से ही ये क्वेश्चन उठाया गया है। तो जो लोग चैप्टर पढ़े हैं तो उनको तो क्वेश्चन का आंसर देने में खैर कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है ना। तो फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का क्या होगा सही जवाब। नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर कौन है, लेखक कौन है? इसका सही जवाब होगा option number A doctor Mohammad Mohsin, ठीक है। मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी मजमुए का नाम क्या है, यानी कि कहानी की किताब का क्या नाम है? तो उनके कहानी की किताब का नाम है अनोखी मुस्कुराहट, तो option number B is the correct answer. देखिए यहाँ पर नफ्सियाती जाविये के मुसन्निफ़ कौन है? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन। नफ्सियाती नफ्सियाती जाविये के मुसन्निफ़ डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन यानी कि लेखक तो हैं, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी मजमे यानी कि यहाँ पर आप लोगों को किताब किसके किताब का, तो कहानी के किताब का नाम बताना है, तो कहानी के किताब का नाम है अनोखी मुस्कुराहट। तो इसी वजह से इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B is the correct answer, अनोखी मुस्कुराहट। आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन के एक शेरी मजमुआ का नाम बताइए। देखिए शहरी हो गया है, शेरी रहेगा। एक शेरी मजमुआ का नाम क्या है आप लोगों को बताना है, यानी कि शेर व शायरी के किताब का नाम बताना है।
तो अनोखी मुस्कुराहट ये तो खैर अफसाना का किताब है, यानी कि कहानी का किताब है। तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? जी हाँ, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ज़ख्म के फूल इज़ द करेक्ट आंसर. ज़ख्म के फूल, ये जो ज़ख्म के फूल नाम का किताब है ना, ये शेरी मजमुआ है, यानी कि शेर और शायरी का किताब है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि किस साल मोहम्मद मोहसिन अपनी अहलिया के साथ हज का फरीज़ा अदा किए? तो हज का फरीज़ा मैं बोल रही हूँ, हज का फ़राइज़ अदा किए। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ तिहत्तर में ये हज किए थे अपने अहलिया के साथ। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था दिल्ली में, option number D. Thirty four number question है कि मोहम्मद मोहसिन के कितने औलाद थे? तो उनके टोटल जो है ना, टोटल सात औलाद थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। महमूद आगे चलकर क्या बन गया? तो महमूद जो है आगे चलकर क्या बन जाता है, देखते हैं ऑप्शन में। ऑप्शन ए में इंस्पेक्टर, बी में है डिप्टी कलेक्टर, सी में है इंजीनियर और डी में है क्लर्क। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B, deputy collector बन जाता है। ठीक है, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की कमर जहाँ की तारीख पैदाइश क्या है, यानी कि वो किस सन में पैदा हुए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इक्यावन इज़ द करेक्ट आंसर. ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िला से है? तो उस ज़िला का नाम है समस्तीपुर। जी हाँ, इनका ताल्लुक संबंध जो है समस्तीपुर ज़िला से है। Option number C is the correct answer. Thirty eight number question है कि कमर जहाँ के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? ऑप्शन ए में सैयद अताउल हक, बी में है अनवारुल हक, सी में है सैयद रजा रजाउल हक और डी में है सैयद ज़ियाउल हक। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number A is the correct answer, Syed Ataul Haq Qamar Jahan के वालिद का नाम है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है? तो कमर जहाँ का ताल्लुक जो है वो भागलपुर यूनिवर्सिटी से है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। चालीस नंबर क्वेश्चन है कि पटना यूनिवर्सिटी से कमर जहाँ ने किस सब्जेक्ट में एमए और पीएचडी किया? तो वो जो है कमर जहाँ वो उर्दू से, यानी कि उर्दू सब्जेक्ट में एमए और पीएचडी किए थे। तो option number A is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि कटी हुई शाख किसका अफसाना है? कटी हुई शाख ये जो अफसाना है आप लोग को पता होना चाहिए, ये कमर जहाँ का ही अफसाना है। क से कटी हुई शाख और क से कमर जहाँ, मैं आप लोग को ट्रिक भी बताई थी जब पढ़ा रही थी तो। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है कि कमर जहाँ का पहला अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम क्या है कमर जहाँ का? तो ऑप्शन ए में चार चेहरे दिया है, बी में है जुनून वफा, सी में है आँख मिचोली और डी में है अनोखी मुस्कुराहट। तो सही जवाब जो होगा इस क्वेश्चन का वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जुनून वफा जो है ना ये कहानी का किताब है, पहला कहानी के किताब का नाम है। ठीक है, तो option number B is the correct answer. Question number forty three है कि कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थी, यानी कि कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में एक टीचर थी। तो इसका सही जवाब होगा फोर्टी थ्री का option number C, Bhagalpur university से, और इनका ताल्लुक भी भागलपुर यूनिवर्सिटी से ही था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि निगार अज़ीम का असल नाम क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निगार अज़ीम का जो रियल नेम है, असल नाम, वो है मलिका मेहर निगार, मेहर निगार। तो option number A is the correct answer, Mehr Nigar. Forty five number question कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो वो है आशियाना। आशियाना नाम का ही अफसाना हम लोग के बुक में है ना निगार अज़ीम का। तो option number D is the correct answer. Forty six number question है कि जुनून वफा की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया? तो प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ छियासठ में, option number B. Question number forty seven कि कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए, यानी कि कहानी के किताब का नाम बताइए। सही जवाब Charagar, option number D is the correct answer. Question number forty eight है कि निगार अज़ीम ने किस मजमून में एम ए किया? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी उर्दू और फ़ारसी is the correct answer. Question number forty nine है कि कमर जहाँ अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ कहाँ से किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर। सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर से कमर जहाँ जो है ना वो अपनी तदरीसी कैरियर का कैरियर का आगाज़ यानी कि शिक्षण सेवाओं का आगाज़ शुरुआत की थी। तो option number C is the correct answer. Question number पचास है कि निगार अज़ीम किस कॉलेज से पीएचडी की डिग्री हासिल की? तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से, जड़े इस्लामिया कॉलेज। तो option number B is the correct answer. Question number fifty one पर हम लोग आ चुके हैं कि निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ है, यानी कि कब प्रकाशित हुआ? तो ये प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में, याद रखना है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू कि निगार अज़ीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो अफसाना आशियाना है ना, ये एक नफ्सियाती अफसाना है, यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है। तो option number C is the correct answer. बाहर से थोड़ी सी इनवाइजिंग आ रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। आगे बढ़ते हैं, आप लोग क्वेश्चन पर ज़रा ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है कि निगार अज़ीम के सफ़रनामे का क्या नाम है? तो इसका जो सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री का वो होगा ऑप्शन नंबर सी, गर्द आवारगी। Option number C is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है कि निगार अज़ीम के पहले अफसाने का नाम क्या है?
तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी अक्स। अक्स इज़ द करेक्ट आंसर। ये निगार अज़ीम के पहला कहानी का नाम है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 55 है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही हलवा क्वेश्चन, बहुत ही आसान सवाल, कौन नहीं जानता है ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन यानी कि सीरियस मसला है। तो option number C will be the correct answer. Question number 56 on the screen है कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल बहुत बार पूछा गया है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर क्या, ऑप्शन नंबर डी 2007। ध्यान में रखिएगा 2007 और 2008 में ही कंफ्यूजन रहता है, 2008 नहीं टिक कर दीजिएगा, 2007 इज़ द करेक्ट आंसर. 2007 में ही क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस हुआ था, तो option number D is the correct answer. 57 number question है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है, यानी कि कितनी बढ़ंती हुई है। ऑप्शन ए में उनचास प्रतिशत, बी में इकतीस प्रतिशत, सी में तीन प्रतिशत और डी में सेवेंटी नाइन प्रतिशत। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी इकतीस प्रतिशत का बढ़ंती हुआ है, इजाफा हुआ है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 58 है कि ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले 100 बरस में कितना बढ़ गया है। तो ऑप्शन ए में है zero point four five degree Celsius, B में है zero point five five degree Celsius, C में है zero point six five degree Celsius और डी में है zero point seven five degree Celsius. तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, zero point seven five degree Celsius. Question number 59 की मीथेन गैस में कितना इजाफा हुआ है। तो मीथेन गैस में एक सौ उनचास प्रतिशत का इजाफा हुआ है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। 60 नंबर क्वेश्चन है कि बाल विज्ञान कांग्रेस 2007 ईस्वी में हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाकद हुआ था। तो शहर दीमापुर, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। शहर दीमापुर में ये कॉन्फ्रेंस रखा गया था बाल विज्ञान कांग्रेस, ठीक है, 2007 में ये हुआ था शहर दीमापुर में। क्वेश्चन नंबर 61 है कि मीथेन गैस की पैदावार है, तो मीथेन गैस की जो पैदावार है वो है धान के खेत, यानी कि धान के खेत से ही ज़्यादा मीथेन गैस निकलता है, तो option number A. Question number 62 कि अमेरिका के साबिक नायब सदर कौन थे। बहुत ही आसान सवाल है, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, एलगोरे ही। स्टार्टिंग में ही क्या है, ए में ही एलगोरे दिख रहा है, लगा दीजिए धीरे से। बाल विज्ञान कांग्रेस के क्या मौज़ूआत थे, यानी कि किस टॉपिक पर ये कॉन्फ्रेंस रखा गया था, आखिर मुद्दा क्या था। ऑप्शन ए में पोल्यूशन, बी में ग्लोबल वार्मिंग, सी में पोल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग और डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पोल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग दोनों ये जो है ना मुद्दा था जिसकी वजह से बाल विज्ञान कांग्रेस ये जो कॉन्फ्रेंस है रखा गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 64 है कि बाल विज्ञान कांग्रेस के 5 दिनों के कॉन्फ्रेंस में कितने तुलबा को तुलबा और तुलबात को शिरकत करने का मौका दिया गया था। तो ये 5 दिनों का जो कॉन्फ्रेंस हुआ था इसमें टोटल, इसमें जो है ना टोटल पाँच सौ छप्पन तुलबा व तुलबात, यानी कि पाँच सौ छप्पन छात्र और छात्रा को शामिल होने का मौका दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है कि बाल व ज्ञान कांग्रेस में कितने असातिज़ा हिस्सा लिए थे, यानी कि कितने टीचर हिस्सा लिए थे, कितने टीचर थे? तो एक हज़ार, याद कीजिए, जी हाँ, एक हज़ार एक सौ पैंसठ। Option number B is the correct answer. छियासठ नंबर क्वेश्चन है कि सर सैयद के वालिद का नाम क्या था? तो मीर तकी मीर, मीर मुतक्की, नहीं नहीं मीर तकी मीर नहीं, देखिए ऑप्शन ए में है मीर मुतक्की, बी में है मीर तकी, सी में है मीर खलीक और डी में है मीर ज़मीर। तो इसका जो सही जवाब होगा सिक्सटी सिक्स का वो होगा ऑप्शन नंबर ए मीर मुतक्की। देखिए ध्यान में रहे, मीर तकी भी है यहाँ पर, लेकिन मीर मुतक्की होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? तो सर सैयद अहमद ख़ान का रिया नाम का मजमून जो है ना हम लोग के बुक में है, हम लोग के सिलेबस में है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है कि कमर जहाँ का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो कमर जहाँ का जो अफसाना कटी हुई शाख है ना वो हम लोग के बुक में है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन कि सर सैयद अहमद खां की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ सत्रह, ऑप्शन नंबर सी, अब बी सॉरी। सेवेंटी यानी कि सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि सर सैयद के वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? तो माँ का नाम था अजीज़ुन्निसा बेगम। ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। सेवेंटी वन नंबर, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन कि सर सैयद ने अलीगढ़ में कौन सा इदारा कायम किया? तो वो जो इदारा कायम किए थे उसका नाम था मुस्लिम यूनिवर्सिटी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी। हालांकि इसका स्टार्टिंग में पुराना नाम भी था, जो कि आगे अगला क्वेश्चन वही आप लोगों को देखने को मिलेगा, टेंशन नहीं लीजिए। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कब कायम हुआ? ठीक है, तो इसको स्थापित किया गया था अठारह सौ अठहत्तर में, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम क्या है? देखिए पूछ दिया ना अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम, तो अब बताइए पुराना नाम क्या होगा। ऑप्शन ए में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, बी में Mohammedan Anglo Oriental college, B C में है हिंदू कॉलेज और डी में फोर्ट विलियम कॉलेज। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B, Mohammedan Anglo Oriental college Aligarh Muslim university का पुराना नाम था। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, चौहत्तर नंबर सवाल है कि असारिल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? हालांकि असारिल सनादीद यहाँ पर गलत लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। असारिल सनादीद इस तरह से लिखा जाएगा, ठीक है, किसकी तसनीफ़ है? तो ये भी जो है ना तसनीफ़ यानी कि क्रिएशन सर सैयद अहमद खां का ही है। तो option number C is the correct answer. पचहत्तर नंबर सवाल है कि सर सैयद अहमद खां को सर का खिताब कब मिला? सर में जो सर सैयद में ये जो सर लगता है इसको मतलब इस ये जो सर है ना, ये सर का खिताब कब मिला था? तो इनको मिला था ये अठारह सौ अठहत्तर में। देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है अठारह सौ अठहत्तर, धीरे से टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है कि इंग्लिस्तान से वापस आकर सर सैयद ने कौन सा रिसाला जारी किया, यानी कि कौन सा पत्रिका जारी किए थे? तो वो था तहज़ीबुल अखलाक। तो ऑप्शन नंबर D is the correct answer. ठीक है, सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब की पहचान इस मजमून के जो मजमून निगार है लिखने वाले वो है doctor Abdul Mughni. Option number A हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ बासठ में सर सैयद ने गाज़ीपुर में कौन सी सोसाइटी बनाई? तो साइंटिफिक साइंटिफिक सोसाइटी ना, तो देखिए ऑप्शन नंबर ए ही में है scientific society. Option number A धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है कि अदब के पहचान, अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? तो अदब की ये जो पहचान है ना, ये एक तनकीदी मजमून है, याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अस्सी नंबर क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है कि अब्दुल मुगनी जो है वो कब पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं फटाफट। ठीक है, अब्दुल मुगनी कब पैदा हुए? तो उन्नीस सौ चौंतीस में। इक्यासी नंबर क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन के ऊपर है कि अदब के पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब की पहचान के जो मजमून निगार है लिखने वाले वो अब्दुल मुगनी है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? ऑप्शन ए में है खुशबू, बी में है आब हयात, सी में जादू एतदाल और डी में है उर्दू तनकीद पर एक नज़र। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर सी जादू एतदाल इज़ द करेक्ट आंसर. ये है अब्दुल मुगनी की किताब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटी थ्री है कि अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम क्या था? पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है अब्दुल गफूर, बी में अब्दुल शकूर, सी में अब्दुल रऊफ़ और डी में है अब्दुल वदूद। तो सही जवाब इसका क्या होगा? इसका भी सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अब्दुल रऊफ़। ध्यान रहे अब्दुल गफूर नहीं होगा। Option number C is the correct answer Abdul Rauf. Question number eighty four है कि अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे में तालीम हासिल किया? ऑप्शन ए में है मदरसा शमसुल हुदा, बी में है मदरसा इमदादिया, सी में है मदरसा सुलेमानिया और डी में है मदरसा अनवारुल उलूम। तो सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए मदरसा शमसुल हुदा में अब्दुल मुगनी जो है तालीम हासिल किए थे, यानी कि पढ़ाई किए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटी फाइव की अब्दुल मुगनी का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है 2005, बी में है 2006, सी में है 2007 और डी में है 2008। सही जवाब होगा 85 का ऑप्शन नंबर बी 2006 में इनका इंतकाल हो गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 86 है कि भीमराव अंबेडकर की वालिदा का नाम क्या था, यानी कि माँ का नाम आप लोगों को बताना है और इसका सही जवाब होगा option number A Bhim Bai is the correct answer. Bhim Bai, ठीक है, भीम बाई नाम था उनकी वालिदा यानी कि माँ का। भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी अठारह सौ इक्यानवे, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 88 है कि भीमराव अंबेडकर के वालिद फौज के किस ओहदे से रिटायर हुए? तो सही जवाब होगा option number B major, major के पोस्ट से वो रिटायर हुए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 89 है कि भीमराव की शादी किससे हुई? तो रामाबाई से हुई थी ना, तो ऑप्शन नंबर सी में है, धीरे से टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 90, नब्बे नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भीमराव अंबेडकर आज़ाद हिंदुस्तान में किस ओहदे पर फायज़ हुए? मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वज़ीर कानून के पोस्ट पर यानी कि ओहदे पर ये फायज़ हुए थे, यानी कि कानून मंत्री। Option number C is the शिक्षा मंत्री नहीं, कानून मंत्री, वज़ीर कानून, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 है कि भीमराव का इंतकाल कब हुआ? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 92 कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? तो अपने मुलाजमत यानी कि नौकरी की शुरुआत किए थे पटना कॉलेज से। ऑप्शन नंबर बी में है ना, धीरे से टिक कर देना है आप लोगों को। 93 नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी कहाँ पैदा हुए? तो ये पैदा हुए थे औरंगाबाद में। Option number B is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी की तालीम कहाँ तक है, यानी कि कहाँ तक पढ़ाई किए थे। ऑप्शन ए में है आठवीं दर्जा, बी में है मैट्रिक, सी में इंटर और डी में है आलिम। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी आलिम is the correct answer. आलिम तक ये पढ़ाई किए थे। 95 नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर डॉक्टर अब्दुल मुगनी किसको किसको नज़र की मुलाजमत में सबक, अच्छा यहाँ पर किसको नज़र नहीं रहेगा, यहाँ पर डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस मुलाजमत से सबकदोश हुए, यहाँ पर किसको नज़र नहीं रहेगा, ठीक है, ये एक्स्ट्रा टाइप हो गया है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है वो किस मुलाजमत से यानी कि किस नौकरी से सुबुकदोश हुए यानी कि रिटायर हुए, तो सही जवाब होगा option number A B N college, ठीक है। नज़र नहीं, देखिए किस कॉलेज की, यहाँ पर को नज़र नहीं, कॉलेज रहेगा, ठीक है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस कॉलेज की मुलाजमत से सुबुकदोश हुए? तो बी एन कॉलेज की मुलाजमत यानी कि नौकरी से रिटायर हुए थे। छियानवे नंबर क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में कौन अब्दुल मुगनी की किताब नहीं है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी होगा गर्द आवारगी, ये अब्दुल मुगनी की किताब नहीं है। नाइन्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर अब्दुल, डॉक्टर नहीं, भीमराव अंबेडकर जो है वो उनकी पैदाइश कहाँ हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी महू सेंट्रल इंडिया में ना। बहुत आसान सवाल है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है महू सेंट्रल इंडिया, धीरे से टिक कर दीजिए। अंठानवे नंबर क्वेश्चन की भीमराव के वालिद का नाम क्या था, यानी कि पिताजी का नाम। तो उनके पिताजी का नाम था रामजी मालोजी सकपाल, सकपाल। तो देखिए सकपाल कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। अंठानवे का option number B is the correct answer. Question number 99 है कि भीमराव को सभी लोग बचपन में क्या कहकर पुकारते थे? तो उन्हें भीमा कहकर पुकारते थे। ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना भीमा, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, सौ नंबर सवाल पर हम लोग आ चुके हैं। भीमराव के दादाजी कहाँ के रहने वाले थे? तो उनके जो दादाजी थे ना वो रहने वाले थे अम्बावाड़े के। इसी वजह से वो अपने सर, वो जो अपना सर नेम लगाए थे अंबेडकर लगाए थे। अम्बावाड़े थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था बोलने में, तो वो अंबेडकर कर दिए, भीमराव अंबेडकर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है कि भीमराव अंबेडकर आगरा से चलकर कौन से मजहब को इख्तियार कर लिए? तो वो बुझ बुद्ध बुद्ध सॉरी बुद्ध मजहब को इख्तियार इख्तियार कर लिए थे। तो एक सौ एक का option number A is the correct answer, वो बुद्ध मजहब अपना लिए, बुद्ध धर्म।
बौद्ध धर्म। एक सौ दो नंबर क्वेश्चन है कि बीए करने के लिए भीमराव ने किस कॉलेज में दाखिला लिया, किस कॉलेज में एडमिशन लिए थे? तो उस कॉलेज का नाम था Elphinstone college, option number C. एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ इकतालीस, option number B. Question number एक सौ चार कि लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एमएलए रहे? तो जिस पार्टी के ये एमएलए रहे थे ना, उस पार्टी का नाम राजद पार्टी था, ऑप्शन नंबर सी। राजद दिख रहा है ना, धीरे से टिक कर दीजिए। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हो सकता है कि आप लोग एग्जाम में पूछ दे, क्योंकि अभी इलेक्शन होने भी वाला है इस साल। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच है कि ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर क्या है? यानी कि ड्रामा के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी लाजमी अंसुर क्या है? तो इसका सही जवाब होगा स्टेज। एक सौ पाँच का option number A, stage. Stage ही नहीं रहेगा तो आप ड्रामा कैसे दिखा सकते हैं। एक सौ छः नंबर क्वेश्चन है कि लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? तो उनका जो मजमून है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा असर, यही हम लोग के बुक में है, सिलेबस में है। एक सौ सात नंबर क्वेश्चन की लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या था, यानी कि पिताजी का नाम आपको बताना है। तो उनके पिताजी का नाम था Abdul Ghafoor, option number C. एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन कि लुत्फुर रहमान कहाँ पैदा हुए? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, बनियारपुर में ये पैदा हुए थे। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन कि लुत्फुर रहमान का आबाई वतन कहाँ है? तो उनका आबाई वतन है दरभंगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला सवाल है कि आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? तो जी हाँ, आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी बिहार में, option number A is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। एक सौ दस हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। एक सौ ग्यारह नंबर सवाल आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है कि आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया, यानी कि अपना रिसर्च सेंटर कहाँ खोले थे, कहाँ कायम किए थे, कहाँ स्थापित किए थे? तो तरेगना में स्थापित किए थे ना, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है तरेगना, धीरे से टिक कर दीजिए। एक सौ बारह नंबर प्रश्न ऑन द स्क्रीन है कि हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? तो सुनहरा दौर कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। एक सौ तेरह नंबर प्रश्न है कि आर्यभट्ट का ताल्लुक किस दौर से था? तो आर्यभट्ट का ताल्लुक गुप्त अहद यानी कि गुप्त दौर से था, जिसको सुनहरा दौर भी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए। एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन है कि लुत्फुर रहमान की वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? तो उनकी माँ का नाम था बीबी आमिना। ठीक है, दर्ज ज़ैल में कौन लुत्फुर रहमान की लिखी हुई शायरी का मजमुआ नहीं है, यानी कि शायरी का किताब नहीं है? ऑप्शन ए में ताजगी बर्ग नवा, बी में बोसै नम, सी में सनम आशना और डी में नक़्द निगाह। एक सौ पंद्रह का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, नक़्द व निगाह। ठीक है, एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन की लुत्फुर रहमान के मजमून निगारी के अलावा, लुत्फुर रहमान जो है ना मजमून निगारी के अलावा और क्या मखसूस मौज़ूआत रहे? तो इसका जो सही जवाब होगा, तनकीद भी वो शायद करते थे ना ना जी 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 एक मिनट रुकिए ज़रा मैं सोच लूँ। लुत्फुर रहमान मजमून निगारी के अलावा और लुत्फ़ुर रहमान के मजमून निगारी के अलावा और क्या मखसूस मौज़ूआत थे, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो मजमून लिखने के अलावा ये तनकीद भी लिखा करते थे, जी हाँ, शायरी भी लिखा करते थे, ठीक है, और अफसाना भी लिखा करते थे। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही जवाब। जी हाँ, ये सारे मौज़ूआत थे, यानी कि तनकीद भी लिखते थे, शायरी भी करते थे और अफसाना निगारी भी किए हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि लुत्फ़ुर रहमान अपनी तदरीसी खिदमात का आगाज़ किस यूनिवर्सिटी से किया? तो वो किए थे भागलपुर यूनिवर्सिटी। एक सौ अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाइथागोरस नाम के साइंसदां यानी कि साइंटिस्ट की रहनुमाई किए थे। तो ऑप्शन नंबर बी पाइथागोरस दिख रहा है ना, धीरे से टिक करना है, जल्दबाजी में नहीं, धीरे से, आराम से, कोई टेंशन नहीं है। आर्यभट्ट की पैदाइश कब हुई? तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चार सौ छिहत्तर। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन है कि निज़ाम आशारिया की तलाश किसने की, यानी कि डेसिमल सिस्टम जो होता है ना उसकी मतलब खोज किसने की? तो इसका भी सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी आर्यभट्ट। ठीक है। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि किस सैयारा या सितारा पर जज़वी या मुकम्मल तौर पर किसी सैयारा या सितारा पर जज़वी या फिर मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाने को कहते हैं, तो उसको ग्रहण कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है। एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन है कि इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण कब लगा था? तो वो लगा था जून, एक मिनट, बाईस, option number B is the correct answer, 2009 में लगा था, जुलाई 2009 में। जी हाँ, जुलाई 2009 में लगा था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है कि नासा के एक साइंसदां जो 2009 में पेश आने वाले सूरज ग्रहण पर 20 सालों तक तहकीकी काम करते रहे, उनका नाम क्या था? नाम पूछा जा रहा है। तो उनका नाम था जे एंडरसन, साइंटिस्ट थे जे एंडरसन। ये 20 सालों से 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण पर रिसर्च कर रहे थे। जे एंडरसन ने 2008 में कितने सफ़ात पर तफसीली रिपोर्ट पेश की थी? तो वो जो है 200 सफ़ात पर, यानी कि 200 पेज का एक तफसीली रिपोर्ट पेश किए थे। जे एंडरसन के रिपोर्ट के मुताबिक 2009 के सूरज ग्रहण के मुशाहिदा के लिए मुनासिब तरीन मुकाम क्या था, यानी कि 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण के लिए सबसे अच्छा जगह क्या था, मतलब देखने के लिए सबसे अच्छा जगह कौन सा था, ये बताइए जे एंडरसन के रिपोर्ट के मुताबिक। तो वो था Taregna. Option number A is the correct answer. ठीक है, तरेगना सबसे मुनासिब तरीन जगह था। एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि तरेगना का मानी क्या है? तरेगना का मतलब होता है तारे गिनना। ठीक है, तरेगना में ही अपना रिसर्च सेंटर आर्यभट्ट कायम किए थे। 2009 का सूरज ग्रहण कितने बजे पेश आने वाला था? तो वो सूरज ग्रहण लगने वाला था सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट पर। ठीक है, एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि तरेगना से दक्कन जानिब कितने किलोमीटर की दूरी पर वाक़ी है? तरेगना जो है पटना से, तरेगना पटना से दक्षिण जानिब कितने किलोमीटर की दूरी पर वाक़ी है, कितने किलोमीटर की दूरी पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी तीस किलोमीटर। याद रखना है, ये इतना मतलब ख़तरनाक क्वेश्चन भी नहीं है, टफ, बहुत आसान सवाल है। आगे बढ़ते हैं एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन कि जब चांद का साया सूरज पर पड़ता है तो कौन सा ग्रहण लगता है? जब चांद का साया सूरज पर पड़ेगा तो ऑब्वियसली बात है उसको हम क्या कहेंगे, सूरज ग्रहण ही ना कहेंगे, यानी कि सूरज ढका हुआ दिखाई देगा। तो option number B is the correct answer. ठीक है, एक सौ तीस नंबर सवाल है कि तोबतुल नसूह किसका नाविल है? तो ये जो नाविल है डिप्टी नज़ीर या फिर डॉक्टर नज़ीर अहमद की नाविल है। तो option number C is the correct correct answer. एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन की नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम क्या है? तो उनके पहले नाविल का नाम है मिरातुल उरूस। कभी नहीं भूलना है, ज़िंदगी में कभी नहीं भूलना है, क्योंकि आगे चलकर आप लोगों को अगले एग्जाम की तैयारी करना है तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन की नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह सौ छत्तीस। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन की नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए नाविल लिखी? तो ये लिखे थे अपने बेटियों के लिए, बेटियों की तालीम और तरबियत के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी में देखिए लिखा हुआ है बेटियों के लिए। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? तो इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ दस में। ठीक है, एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िला में हुई? तो यूपी के ज़िला बिजनौर में हुआ था उनका जन्म। फहमीदा नसूह की कौन थी? आप जानते हैं, फहमीदा जो थी वो नसूह की बीवी थी ना। एक सौ छत्तीस का option number C is the correct answer, बीवी थी। और हमीदा जो थी वो बेटी थी। देखिए अगला क्वेश्चन वही है कि हमीदा नसूह की कौन थी? तो बेटी थी, ऑप्शन नंबर बी इसका भी। एक सौ one hundred thirty eight number question है कि नज़ीर अहमद कितने साल के थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया? उनकी वालिद की मौत हो गई जब नज़ीर अहमद जो थे वो तेरह साल के थे। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है तेरह, तेरह साल के। ठीक है, वन हंड्रेड थर्टी नाइन कि डिप्टी नज़ीर अहमद का वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था Saadat Ali. Option number A में दिख रहा है सादत अली, धीरे से टिक करना है। एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन है कि अरबी और फ़ारसी की तालीम नज़ीर अहमद को किससे हासिल हुई थी? तो सादत अली से ही वो हासिल किए थे, अपने वालिद से ही अरबी और फ़ारसी की इब्तदाई तालीम हासिल किए थे, शुरुआती शिक्षा बचपन में। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि टेम्पल साहब में नज़ीर अहमद को कितने रुपए माहवार मिलता था? कितना रुपया उनको मंथली मिलता था? तो सही जवाब चालीस रुपये, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, 142 नंबर क्वेश्चन है कि नज़ीर कहाँ के डिप्टी इंस्पेक्टर थे? तो नज़ीर अहमद जो थे वो डिप्टी इंस्पेक्टर थे कानपुर के, और इसी वजह से इनके नाम में डिप्टी लगता है, डिप्टी नज़ीर अहमद, क्योंकि वो डिप्टी इंस्पेक्टर थे। ठीक है, 143 है कि उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, कभी नहीं भूलना है। उर्दू के पहले नाविल निगार जो है ना वो है डिप्टी नज़ीर अहमद। ठीक है, और उनका पहला नाविल कौन सा है? मिरातुल उरूस। ये कभी नहीं भूलना है, ज़िंदगी में कभी नहीं। ठीक है, 144 है कि मिरातुल उरूस की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया? तो इसको प्रकाशित किया गया था अठारह सौ उनहत्तर में। अकबर, अकबरी और असगरी किस नाविल का किरदार है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अकबरी और असगरी जो है ना, पूछा गया है कि किस नाविल के कैरेक्टर है, किरदार हैं, पात्र हैं, हिंदी में पात्र कहा जाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए मिरातुल उरूस। ठीक है, एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि तौबतुल नसूह की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया था? तो अठारह सौ सतहत्तर में ही प्रकाशित किया गया था। नज़ीर अहमद के आखिरी नाविल का नाम क्या है? आखिरी नाविल का नाम बताना है, तो उसका नाम है रुआए सादका, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, रुआए सादका कब शाये हुआ, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया था? तो इसको प्रकाशित किया गया था अठारह सौ चौरासी में। दर्ज ज़ैल में से कौन नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है? ऑप्शन ए में फ़साना मुब्तला, बी में मिरातुल उरूस, सी में जादू एतदाल और डी में इब्नुल वक्त। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, जादू एतदाल जो है ना ये नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है। ठीक है, तो C is the correct answer. एक सौ पचास नंबर क्वेश्चन है कि कितने साल की उम्र में नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया? एक सौ पचास नंबर क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच चुके हैं, यानी कि आधा क्वेश्चन कर चुके हैं और एक सौ पचास क्वेश्चन बाकी है। तो बस आप लोग को जुड़े रहना है और सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, बीच में छोड़कर आप लोग को नहीं भागना है, ठीक है, क्योंकि इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो एक भी क्वेश्चन आप लोगों को मिस नहीं करना है, मैं आप लोग को पहले ही बता दे रही हूँ। ठीक है, इसी में आपका ही घाटा है, आप बहुत पछताएंगे अगर आप इस पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड नहीं करते हैं। तो एक भी अगर ऑब्जेक्टिव मिस कर देते हैं तो फिर समझिए कि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा 150 नंबर क्वेश्चन का वो होगा ऑप्शन नंबर डी, चौहत्तर साल की उम्र में नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया। एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि गालिब की पैदाइश कब हुई? तो कौन नहीं जानता है मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश, वो हुई थी सत्रह सौ संतानवे में, ऑप्शन नंबर बी। मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए, ये भी सभी लोग जानते हैं, वो आगरा में पैदा हुए थे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद का नाम क्या था, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, उनके पिताजी का नाम था अब्दुल्लाह बेग। देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना, धीरे से टिक करना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, ख़ुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम बताइए, यानी कि गालिब के ख़ुतूत के किताब का नाम, ख़त के किताब का नाम बताना है। तो मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताई थी जब चैप्टर पढ़ा रही थी, तो उनके दो किताब का नाम है, एक है ऊद हिंदी, ठीक है, और एक है उर्दू मुअल्ला, ठीक है, उर्दू मुअल्ला, ये दो खुतूत के किताब का नाम है, ख़त की किताब का नाम है जो कि मिर्ज़ा गालिब का है, ठीक है। तो इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। तो देखिए ऊद हिंदी ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, 155 है कि शामिल निसाब ख़त में गालिब ने किसको मुखातिब किया है? तो मुखातिब की है करामत हुसैन हमदानी को। Option number A is the correct answer. 156 है कि मैंने वह अंदाज़ ईजाद तहरीर किया है, मैंने वह अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मरासला को मुकालमा बना दिया है। यह कौल किसका है? तो ये सर सैयद अहमद खां का ही है, सर सैयद अहमद खां का है। एक मिनट रुक जाए। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन है और इसका सही जवाब सर सैयद अहमद खां नहीं होगा बल्कि मिर्ज़ा गालिब। यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, मिर्ज़ा गालिब। मिर्ज़ा गालिब ने ही कहा है कि मैंने वो अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मुरासला को भी मुकालमा बना दिया है, ठीक है। एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन है कि गालिब का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि गालिब का मज़ार कहाँ है? तो इनका मज़ार जो है वो दिल्ली में है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, स्टार लगा दे रही हूँ। 159 कि गालिब ने कितने खतूत लिखे हैं? तो तकरीबन वो 900 खतूत लिखे थे ना, तो 159 का ऑप्शन नंबर सी, तकरीबन 900 खतूत। गालिब के खतूत के किसी एक मजमुआ का नाम बताइए। देखिए यहाँ पर अब उर्दू मुअल्ला दिया गया है तो इसको धीरे से टिक कर दीजिए। उर्दू हिंदी और उर्दू मुअल्ला ये दोनों याद रखना है आप लोगों को। मिर्ज़ा गालिब का पहले पहल तखल्लुस क्या था? तो उनका पहले पहल स्टार्टिंग में तखल्लुस था असद, लेकिन बाद में वो गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ पर पहले पहल पूछा है ना, तो असद यानी कि आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है? अब यहाँ पर आप लोग गालिब लगाएंगे ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। 163 नंबर क्वेश्चन है कि गालिब की शादी किससे हुई? तो मिर्ज़ा गालिब की शादी हुई थी उमराव बेगम से ना। 163 का जो क्वेश्चन नंबर ये है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उमराव बेगम, ठीक है। एक सौ चौंसठ नंबर क्वेश्चन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिदा का नाम क्या था, यानी कि माँ का नाम बताना है। तो इज़्ज़तुन्निसा बेगम ना, जी हाँ, तो option number C is the correct answer. एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन है कि गालिब के चचा का नाम क्या था? तो मिर्ज़ा गालिब के चचा का नाम था Nasrullah Baig, option number A हो जाएगा सही जवाब। अगला सवाल है कि कितने साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी हो गई? तो तकरीबन तेरह साल की उम्र में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। 167 नंबर क्वेश्चन है कि शहबाज की पैदाइश किस सूबे में हुई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार। शहबाज की पैदाइश किस साल हुई? तो शहबाज की पैदाइश यानी कि अब्दुल गफूर शहबाज की पैदाइश हुई थी 1860 में।
तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ कौन है, यानी कि लेखक राइटर का नाम आपको बताना है। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी शहबाज, यानी कि अब्दुल गफूर शहबाज। एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन की निसाब में शामिल ख़त में सोमाज शहबाज ने अपनी बेटी को मुखातिब किया है, उस बेटी का नाम बताइए। यानी कि हम लोग के बुक में जो ख़त दिया गया है ना, उस वो जो ख़त लिखे हैं शहबाज, वो अपनी बेटी के लिए लिखे हैं, यानी कि अपनी बेटी को मुखातिब किए हैं उस ख़त में, तो उस बेटी का नाम बताना है। तो आप लोगों को पता ही है अपनी बेटी सोगरा के नाम वो ख़त लिखे रहते हैं। तो देखिए कौन से ऑप्शन में सोगरा दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन कि मेहदी अफादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? तो वो पैदा हुए थे गोरखपुर। मेहदी अफादी का असल नाम यानी कि रियल नेम बताना है और सही जवाब होगा option number A Mehdi Hasan. Mehdi Afadi का रियल नेम क्या है? मेहदी हसन। एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि मेहदी अफादी ने कितनी शादियां की? तो मेहदी अफादी जो है ना वो तीन शादियां किए रहते हैं, याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन कि मेहदी अफादी में ज़ेर निसाब ख़त में, यहाँ पर ने रहेगा, मेहदी अफादी ने ज़ेर निसाब ख़त में किसको मुखातिब किया है? तो मेहदी अफादी जिस जो ख़त लिखे रहते हैं उस ख़त में जिसको ये मुखातिब किए रहते हैं उनका नाम है Maqbool Ahmad Samdani, option number B. ठीक है, यानी कि इन्हीं के नाम ये ख़त लिखे रहते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा और किस ज़बान में महारत हासिल थी? तो मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा अंग्रेज़ी ज़बान में यानी कि इंग्लिश भाषा में महारत हासिल थी। ऑप्शन ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। बेदी से इंटरव्यू किसने लिया है? तो बेदी से इंटरव्यू दो लोग लिए रहते हैं, एक तो फैयाज़ रिफ़त और दूसरी इस्मत चुगताई। तो इसका जो सही जवाब होगा 176 का, देखिए दोनों में से किसी एक का नाम दिखा रहा है, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर ए में इस्मत चुगताई दिखा रहा है, तो इसको से धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, एक सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है? तो राजेंद्र सिंह बेदी जो है ना, उनके पहले अफसाने का नाम जो है वो है, याद रखिएगा, महारानी का तोहफ़ा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, धीरे से टिक करना है आप लोगों को। 178, एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि बेदी की पैदाइश किस शहर में हुई? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा लाहौर। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो हम लोग के बुक में जो इंटरव्यू दिया गया है, मतलब जो इंटरव्यू प्रिंटेड है, वो इंटरव्यू लिया गया है राजेंद्र सिंह बेदी से। तो option number C is the correct answer. Bedi से इंटरव्यू लिया गया है। बेदी का इंतकाल कब हुआ? तो राजेंद्र सिंह बेदी का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ चौरासी में। चकबस्त की पैदाइश कब हुई? तो चकबस्त की पैदाइश हुई अठारह सौ बयासी में। ठीक है, एक सौ बयासी नंबर क्वेश्चन है कि निसाब में शामिल नज़्म मनाजिर कुदरत के शायर कौन है? और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए चकबस्त। मनाजिर कुदरत बोलिए फिर मनाजिर फितरत बोलिए, बात एक ही है। कभी कभी मनाजिर कुदरत नहीं देता है, मनाजिर फितरत दे देता है, तो याद रखिएगा इन दोनों, मतलब मनाजिर कुदरत बोलिए फिर मनाजिर फितरत बोलिए, मतलब इसके शायर, इस नज़्म के जो शायर है लिखने वाले वो चकबस्त हैं, ठीक है ना। 183, एक सौ तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि चकबस्त का पूरा नाम क्या था, और इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी पंडित ब्रज नारायण चकबस्त। तो option number B will be the correct answer. एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि चकबस्त की वफ़ात कब हुई? तो चकबस्त की वफ़ात हुई थी 1926 में, ऑप्शन नंबर सी। चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ? तो चकबस्त का इंतकाल हो गया था राय बरेली में, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? बहुत ही आसान सवाल है, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 1918 में उनकी पैदाइश हुई थी। जगन्नाथ आज़ाद की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? तो इनका जो नज़्म यानी कि कविता हम लोग के बुक में दिया गया है उस कविता का नाम है इंडिया गेट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या है? पिताजी का नाम, तो उनके पिताजी का नाम तुलुक चंद महरूम है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इंडिया गेट कहाँ वाक़ी है? कौन नहीं जानता है इंडिया गेट कहाँ है? सब लोग जानते हैं कि इंडिया गेट है दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की? ऑप्शन ए में शेर शाह सूरी ने, बी में अंग्रेज़ों ने, सी में मुग़ल हुक्मरानों ने और डी में खिलजियों ने। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेज़ों ने इंडिया गेट को बनवाया था यानी कि तामीर कराई थी। एक सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है? इंडिया गेट के लिखने वाले अभी बताया गया वो हैं जगन्नाथ आज़ाद, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ? इंतकाल हो गया था 2004 में, option number D is the correct answer. निसाब में शामिल हम नौजवां हैं के शायर कौन हैं? तो नज़्म हम नौजवां हैं, ये जो कविता है ना, इसके शायर, इसके शायर जो हैं वो परवेज़ शाहदी हैं, ठीक है। परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब हुई? परवेज़ शाहदी की पैदाइश हुई रहती है 1910 में। परवेज़ शाहदी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था सैयद अहमद हुसैन। परवेज़ शाहदी का रियल नेम यानी कि अब इनका असल नाम बताना है, तो इनका रियल नेम था सैयद इकराम हुसैन, याद रखना है। कहीं कहीं अकरम भी देता है और इकराम भी देता है, ये ध्यान में रखना है। अकराम टिक करना है आप लोगों को, ये नहीं कि अकरम देखकर समझ लिए कि वो अकराम ही है, ठीक है। एक सौ संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि परवेज़ शाहदी का इंतकाल कब हुआ? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ अड़सठ में। परवेज़ शाहदी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? तो परवेज़ शाहदी की जो नज़्म कविता है हम नौजवान हैं वो हम लोग के बुक में है शामिल है, यानी कि हम लोग की किताब हम लोग के सिलेबस में शामिल है। परवेज़ शाहदी के अहलिया यानी कि वाइफ का नाम क्या था आप लोग को बताना है, तो उनकी अहलिया का नाम था फजीलतुन्निसा बेगम।
दो सौ सवाल पर हम लोग आ चुके हैं। सवाल नंबर दो सौ है कि तसलीस हयात की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया। तो इसको प्रकाशित किया गया था आज़ादी के बाद। Option number B will be the correct answer. यहाँ तक हम लोग फाइनली 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। अब मात्र 100 बचा हुआ है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब मैं आप लोग को फास्ट कराऊंगी और आप लोगों को छोड़कर भागना नहीं है, स्किप नहीं करना है, लगातार हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। अब चलिए मैं आप लोगों को फास्ट कराती हूँ। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो बस लाइक शेयर कर दे फटाफट, ठीक है। और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियो को दूसरों मतलब अपने पड़ोसी, अपने रिश्तेदारों तक पहुंचाने की कोशिश करें ताकि सभी लोग इस जर्नी में, इस सफ़र में जुड़ जाएं, ठीक है। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। दो सौ एक नंबर क्वेश्चन आ चुका है, निदा फाजली की पैदाइश कब हुई। तो ये इनकी जो पैदाइश हुई थी ना, वो हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। दो सौ दो नंबर क्वेश्चन है कि निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस तबके के मसाइल को उभारा है। तो निदा फाजली अपनी नज़मों में यानी कि अपनी कविताओं में कमज़ोर तबका, यानी कि option number C is the correct answer, कमज़ोर तबका। दो सौ तीन नंबर क्वेश्चन है कि शामिल निसाब नज़्म बिजली का खम्बा के शायर कौन है, यानी कि बिजली का खम्बा नाम का जो नज़्म है कविता, इसके लिखने वाले कौन है। तो इसके लिखने वाले हैं निदा फाजली, ठीक है। बिजली का खम्बा के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म हमारे निसाब में शामिल है, तो उसका नाम है नज़्म बहुत आसान थी पहले। Option number B is the correct answer, ठीक है। निदा फाजली को कौन सा अवार्ड मिला, तो उनको खुसरी खुसरू अवार्ड भी मिला था, गालिब अवार्ड भी मिला था और साहित्य सुलेमान अवार्ड भी मिला था, यानी कि option number D will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। दो सौ छः नंबर क्वेश्चन है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री की सन पैदाइश क्या है, यानी कि वो किस सन में पैदा हुए, तो उन्नीस सौ पाँच में पैदा हुए थे। सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम क्या था, तो उनके पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, बस अली लगा देना है वालिद के नाम में। दो सौ आठ नंबर क्वेश्चन की सैयद मोहम्मद जाफ़री कहाँ पैदा हुए, तो इनकी पैदाइश हुई थी लाहौर में। Option number B is the correct answer. दो सौ नौ नंबर क्वेश्चन है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री के मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि उनकी किताब का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है शौक तहरीर, बी में फ़ाक़ा तहरीर, सी में शोखी तहरीर और डी में है पयाम तहरीर। डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी शोखी तहरीर। Option number C is the correct answer. ये दो सौ दस नंबर सवाल आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है कि दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है, यानी कि मज़ाह मज़ाहिया शायर आप लोग को बताना है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दिलावर फ़िगार, ठीक है। गालिब का पूरा नाम तो आप लोग जानते हैं असदुल्ला खां गालिब, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना, धीरे से टिक करना है आप लोगों को। मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या है, असदुल्लाह बेग खां। हालांकि बेग खां नहीं दिया है, असदुल्ला खां भी दिया है, तो इसको भी टिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 212 नंबर क्वेश्चन है कि गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस रखते थे? तो असद तखल्लुस रखते थे। गालिब की सन पैदाइश, यानी कि आप लोग वो मिर्ज़ा गालिब कब पैदा हुए, किस साल पैदा हुए, ये आप लोगों को बताना है। और सही जवाब होगा option number B, option number C सत्रह सौ संतानवे। गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उनके जो आबा अजदाद थे यानी कि दादा परदादा, वो हिंदुस्तान आए थे ईरान से, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर इराक़ और ईरान में स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। ईरान से हिंदुस्तान आए थे उनके दादा परदादा, ठीक है। गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था अट्ठारह सौ उनहत्तर ना, जी हाँ, दो सौ पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अट्ठारह सौ उनहत्तर। दो सौ सोलह नंबर क्वेश्चन है कि गालिब के वालिद का नाम यानी कि पिताजी का नाम क्या है? पिताजी का नाम है अब्दुल्ला बेग, खैर आप जानते ही हैं। मिर्ज़ा शौक़ का रियल नेम बताना है, मिर्ज़ा शौक़ का रियल नेम शौक़ लखनवी असल नाम। तो सही जवाब होगा option number B Tasadduq Hussain Khan, आप लोग जानते ही हैं। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा शौक़ की सन पैदाइश क्या है, यानी कि किस सन में पैदा हुए, किस साल पैदा हुए? तो वो पैदा हुए थे सत्रह सौ तिरासी में। मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदानी पेशा क्या था? तो वो तबाबत का था ना, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है तबाबत का। धीरे से ठीक करना है, घबरा कर नहीं, गड़बड़ी में नहीं, एकदम आराम से। दो सौ बीस नंबर क्वेश्चन कि मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी का नाम बताइए। तो उनकी मसनवी, मिर्ज़ा शौक़ लखनवी की जो मसनवी है उसका नाम है फ़रेब इश्क, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। दो सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन कि नसीम का पूरा नाम क्या था? तो इनका पूरा नाम था दयाशंकर नसीम। नसीम कहाँ पैदा हुए? नसीम पैदा हुए थे लखनऊ में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। नसीम की मसनवी का नाम क्या है? तो नसीम की मसनवी का नाम है गुलजार नसीम, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, दो सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि नसीम का इंतकाल कब हुआ? तो नसीम का इंतकाल हो गया था अठारह सौ पैंतालीस में, ऑप्शन नंबर बी। शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे? तो नसीम जो शागिर्द थे ना, यानी कि स्टूडेंट थे, वो थे आतिश के, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नसीम के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था Ganga Prasad Kaul, option number A. दो सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन की परी का नाम क्या रहता है? जो परी रहती है ना उसका नाम रहता है बकावली, तो ऑप्शन नंबर ए में ही बकावली दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, नसीम की पैदाइश कब हुई? तो अठारह सौ ग्यारह में हुई रहती है, ऑप्शन नंबर डी। मसफ़ी का पूरा नाम क्या था? तो मसफ़ी का पूरा नाम था गुलाम हमदानी और लास्ट में मसफ़ी, ठीक है।
मुसफ़ी की पैदाइश कब हुई? मुसफ़ी की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस में। मुसफ़ी की ज़ेर निसाब मसनवी का उन्वान बताइए, यानी कि मुसफ़ी की जो मसनवी है उसका टाइटल बताना है कि उसका टाइटल क्या है। तो उसका टाइटल है आगाज़ दास्तान, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है। उर्दू की पहली मसनवी कौन है? हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उर्दू की जो पहली मसनवी है उसका नाम है कदम राव पदम राव, याद रखना है, कभी नहीं भूलना है। ठीक है। दो सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन की मुसफ़ी की वफ़ात कब हुई? तो उनकी वफ़ात हुई थी अठारह सौ चौंतीस में। मुसफ़ी की पैदाइश कहाँ हुई? अब यहाँ पर पूछा गया है कि उनकी पैदाइश कहाँ हुई, तो सही जवाब होगा option number C is the correct answer, Amroha में। ठीक है। मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश कब हुई? तो मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश हुई थी अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, धीरे से टिक कीजिए। मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश कहाँ हुई? तो ये भी आसान क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में बख्तियारपुर, बी में है ताजपुर, सी में है पटना सिटी और डी में है बाढ़। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ताजपुर में। ठीक है, Tajpur is the correct answer. Mubarak Azimabadi के वालिद का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था फ़िदा हुसैन वामक, ऑप्शन नंबर सी। फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के उस्ताद कौन थे? तो फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के जो उस्ताद थे यानी कि टीचर, वो थे अब्दुल हमीद परेशान। अब पूछेगा उर्दू शायरी में, जी हाँ, ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फ़ारसी शायरी में जो टीचर थे वो थे अब्दुल हमीद परेशान, और उर्दू शायरी में जो मुबारक अज़ीमाबादी के टीचर थे यानी कि उस्ताद थे, उनका नाम था दाग दहलवी, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है। मुबारक अज़ीमाबादी का इंतकाल कब हुआ? तो मुबारक अज़ीमाबादी का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अंठावन में। मुबारक अज़ीमाबादी के शेरी मजमुआ का नाम बताना है, यानी कि शायरी के किताब का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है चार चेहरे, बी में है अलाव, सी में है बेजड़ के पौधे और डी में है जलवा दाग। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, जलवा दाग। हुकूमत हिंद मुबारक अज़ीमाबादी की अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए कितना वजीफ़ा मुकर्रर किया? तो वो सौ रुपया वजीफ़ा मुकर्रर किया था। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ तैंतीस में हुई थी। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कहाँ हुई? अहमद फ़राज़ की पैदाइश हुई थी, जी हाँ, पेशावर में। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी टिक कर दीजिए, बहुत बार पूछा गया है। अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़राज़ बिहार के किस शहर में आए थे? अपनी मौत से चंद माह पहले वो दरभंगा में आए थे। जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उस गज़ल को गैर मुरद्दफ़ कहते हैं। किन दक्कन सॉरी दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल शुमाल तक पहुंची? तो उनका नाम है वली दकनी। डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है, इसमें तो सोचने वाली बात ही नहीं है। अहमद फ़राज़ किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए? तो अहमद फ़राज़ जो है ना वो पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए थे और पेशावर में इनकी पैदाइश भी हुई थी। आगे बढ़ते हैं। दो सौ उनचास नंबर क्वेश्चन की अहमद फ़िराज़ का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था 2009 में। अहमद फ़िराज़ किस इदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर हुए? तो अहमद फ़िराज़ जो है ना, उस जिस इदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर हुए थे उसका नाम था नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान। गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? कौन नहीं जानता है। गज़ल के पहले शेर को हम लोग मतला कहते हैं, जिसमें रदीफ़ और काफ़िया दोनों होता है। गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? ये भी आप लोग जानते होंगे। गज़ल के आखिरी शेर को हम लोग कहते हैं मक्ता। क्या कहते हैं? मक्ता। दो दो सौ बावन का option number B is the correct answer. गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शेर और शायर, जिसमें शायर हजरात जो है अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं उसको मक्ता कहते हैं, ठीक है। हसन नईम की पैदाइश कब हुई? तो इसका जो सही जवाब होगा दो सौ तिरपन का वो होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौबीस। हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई? तो हसन नईम की पैदाइश हुई थी पटना में, इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और हसन नईम किस इदारे में डायरेक्टर के ओहदे पर मामूर थे? तो वो डायरेक्टर के ओहदे पर मामूर थे किसमें? तो गालिब इंस्टीट्यूट में, ऑप्शन नंबर बी। दो सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन की हसन नईम किस शोबा में मुलाजमत करते थे? तो वो जिस डिपार्टमेंट में मुलाजमत करते थे यानी कि नौकरी करते थे, उस डिपार्टमेंट का नाम था वज़ारत ख़ारजा, ऑप्शन नंबर सी। दो सौ संतावन नंबर क्वेश्चन है कि हसन नईम का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। परवीन शाकिर की पैदाइश कहाँ हुई? तो परवीन शाकिर की पैदाइश हुई थी कराची में। दो सौ अंठावन का ऑप्शन नंबर ए। परवीन शाकिर की पैदाइश कब हुई? अब यहाँ पर आप लोग को बताना है कि कब हुई, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन नंबर बी। परवीन शाकिर के वालिद का नाम क्या था? पिताजी का नाम, तो उनके पिताजी का नाम था Saqib Hussain, option number C will be the correct answer. यहाँ तक हम लोग 260 नंबर क्वेश्चन तक पहुँच चुके हैं और मात्र 40 क्वेश्चन बचा हुआ है। बस आप लोग धैर्य रखें और हम लोग अब मंजिल के बहुत करीब है, बहुत जल्द ये सारा क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। तो बस अब कुछ ही समय का इंतज़ार है, उसके बाद से आपका ये सफ़र ख़त्म होने वाला है। तो इसी वजह से आप लोग बीच में छोड़कर नहीं भागिए, आप लोग पूरा आज का ये वीडियो कंप्लीट कीजिए और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट कीजिए, ठीक है। फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है अब मैं फास्ट कराती हूँ क्योंकि अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचा हुआ है, मात्र चालीस क्वेश्चन है। आप लोगों को छोड़कर भागना नहीं है, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड होना चाहिए आपका। दो सौ इकसठ नंबर है कि परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए? तो उनके वालिद हिजरत करके गए थे Pakistan, option number B is the correct answer. दो सौ बासठ नंबर क्वेश्चन है कि परवीन शाकिर ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया? तो सही जवाब होगा option number A Razia girls, Razia girls high school से ये मैट्रिक का इम्तहान पास की थी परवीन शाकिर। परवीन शाकिर की शादी किससे हुई? तो इनकी शादी हुई थी डॉक्टर नसीर अली से। देखिए कौन से ऑप्शन में डॉक्टर नसीर अली दिख रहा है, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो इसको धीरे से टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन दो सौ चौंसठ नंबर है कि परवीन शाकिर का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। Option number D is the correct answer. दो सौ पैंसठ नंबर सवाल कि इरफान सिद्दीकी कब और कहाँ पैदा हुए, दोनों बताना है आप लोगों को। ऑप्शन ए में उन्नीस सौ उनतालीस बदायूं में, बी में है उन्नीस सौ अड़तीस लखनऊ में, सी में है उन्नीस सौ सैंतीस सहरसाराम में और डी में है उन्नीस सौ चालीस अलीगढ़ में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतालीस बदायूं में इज़ द करेक्ट आंसर. दो सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन की परवीन शाकिर का पहला मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि पहले किताब का नाम आप लोग को बताना है और उसका नाम है खुशबू, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 267 की इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक किस खानदान से था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शेख सिद्दीकी खानदान से था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। 268 नंबर क्वेश्चन कि इरफान सिद्दीकी ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो वो पास किए थे उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, दो सौ उनहत्तर नंबर क्वेश्चन की मौलवी इकराम अहमद साद सिद्दीकी अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे या इरफान सिद्दीकी के कौन थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो दादा थे। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा, दादा आप लोगों को टिक करना है, दादा थे वो। इरफान सिद्दीकी मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किए? तो वो हासिल किए थे दिल्ली से। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, दो सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि मालविका अग्निमित्रम किसका संस्कृत ड्रामा है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मालविका अग्निमित्रम जो है ना, ये कालिदास का संस्कृत ड्रामा है। तो ऑप्शन नंबर बी कालिदास लिखा हुआ है ना, Kalidas, option number B is the correct answer. और इसी को मालविका अग्निमित्र के नाम से उर्दू में तर्जमा किया गया है। इरफान सिद्दीकी की मौत किस वजह से हुई? तो इनकी जो मौत हुई थी ना, वो ब्रेन ट्यूमर की वजह से हुई थी। ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ब्रेन ट्यूमर। दो सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। ज़फ़र गोरखपुरी का एक मजमुआ बच्चों के लिए भी है, उसका नाम बताइए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ज़फ़र गोरखपुरी जो है ना, बच्चों के लिए भी एक किताब लिखे थे और उसका नाम है सच्चाई। देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, ये है सही ऑप्शन। दोहे में कितने मिसरे होते हैं? जैसा कि मैं आप लोगों को याद भी कराई हूँ, दो से दोहा, दो से दो, यानी कि दोहे में दो मिसरे होते हैं। Option number A will be the correct answer. Urdu दोहे किस शायर किस शायरी के तोस्त से उर्दू में आई? यानी कि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उर्दू में जो दोहे लिखने की शुरुआत हुई वो किस भाषा की शायरी से उर्दू में आई, ठीक है, यानी कि किससे शुरुआत हुई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, हिंदी, हिंदी शायरी से ही उर्दू में ये दोहा लिखने का चलन बढ़ा, तो option number B is the correct answer. दो सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि सलाम मछली शहरी किस सिन्फ शायरी के शायर हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, नज़्म। सलाम मछली शहरी जो है ना, नज़्म के शायर हैं।
जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबे से होकर गुजरती है? ये भी बहुत बढ़िया सवाल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, और इसका सही जवाब option number A Uttar Pradesh से होकर गुजरती है। ताजमहल किस मुग़ल बादशाह ने तामीर कराई, ये कौन नहीं जानता है? ताजमहल शाहजहाँ ने बनवाया था ना, तो option number B is the correct answer. किसकी याद में? तो अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में। ठीक है, दो सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ दर्ज ज़ैल में कौन है? तो आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ होता है आसमान। आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ का मतलब एक जैसा अर्थ रखने वाला लफ्ज़, मानी रखने वाला लफ्ज़ लफ्ज़। तो आकाश बोलिए फिर आसमान बोलिए, बात तो एक ही है। आगे बढ़ते हैं, आसारिल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब होगा option number A Sir Syed Ahmad Khan की ये तसनीफ़ यानी कि क्रिएशन है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी के मुताबिक अदब समझने वालों का हल्का रोज़ बरोज़ क्या होता है? तो घटते जा रहा है। तो option number B is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लुत्फुर रहमान को उर्दू तदरीस के अलावा किस चीज़ में दिलचस्पी थी? तो उनको जो है ना तदरीस के अलावा सियासत में दिलचस्पी थी। तो option number A is the correct answer. ये राजनीति में भी काफ़ी दिलचस्पी लिया करते थे। फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक किस शोबे से था? यानी कि फैयाज़ रिफ़त जो कि इंटरव्यू लेने वाले व्यक्ति थे, राजेंद्र सिंह बेदी से इंटरव्यू लेने के लिए आए थे, तो उनका ताल्लुक, फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक किस डिपार्टमेंट से था? तो याद रखना है उनका ताल्लुक ऑल इंडिया रेडियो से था। Option number B will be the correct answer. मर्ज़ तनफ़ुस से किसकी मौत हुई? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी परवेज़ शाहदी की मौत मर्ज़ तनफ़ुस से हुई रहती है। नज़्म खड़ा डिनर के शायर कौन है? ये तो खैर आप लोग जानते ही होंगे, सैयद मोहम्मद जाफ़री, जिनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, बस अली लगा देना है। रुजुज़ किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है पता होना चाहिए, ये मरसिया का हिस्सा है। तो option number C is the correct answer. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिस नज़्म में किसी के मरने पर गम का इजहार किया जाए उसे क्या कहते हैं? ये ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम फाइनल हुआ था ना अभी, तो उसमें पूछा गया था। उसको क्या कहते हैं? उसको मरसिया कहते हैं। जिस नज़्म में किसी मरने वाले पर गम का इजहार किया जाए तो ऑप्शन नंबर बी उसको क्या कहते हैं? मरसिया कहते हैं। मसनवी जो ज़हर इश्क है उसमें किस लड़की का तज़किरा हुआ है? तो ज़हर इश्क मसनवी में सौदागर की लड़की का चर्चा हुआ है, उसका तज़किरा हुआ है। ठीक है, बकावली किस मसनवी का किरदार है? आप लोग जानते हैं बकावली जो है ना ये गुलजार नसीम नाम के मसनवी का कैरेक्टर है, यानी कि किरदार है। तो option number C will be the correct answer. दो सौ नब्बे तक यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, अब मात्र दस क्वेश्चन बचा हुआ है। अब हम लोग अपने मंजिल के बहुत करीब है, अब आप लोगों का सफ़र ख़त्म होने वाला है, अब हम लोग मंजिल तक पहुँचने ही वाले हैं, बस कुछ ही क्षण, कुछ ही समय का इंतज़ार है, आप लोगों को छोड़कर भागना नहीं है, बस दस मात्र क्वेश्चन। चलिए फटाफट भी कंप्लीट कर लेते हैं और इस सफ़र को हम लोग कंप्लीट करते हैं। दो सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि शामिल निसाब दोहे के शायर कौन है? तो हम लोग के बुक में जो दोहा है ना उसके शायर है ज़फ़र गोरखपुरी, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है ना, धीरे से टिक कर दीजिए। दो सौ बानवे नंबर क्वेश्चन की दाना व दाम किसका अफसानवी मजमुआ है, यानी कि दाना व दाम ये किसका कहानी का किताब है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बेदी का, राजेंद्र सिंह बेदी का ये कहानी का किताब है। दो सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि बेदी के एक नाविल का नाम बताइए, तो बेदी के एक नाविल का नाम है एक चादर मैली सी। Option number B is the correct answer. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नज़्म मनाजिर कुदरत में कहाँ का मंज़र पेश किया गया है? तो मनाजिर कुदरत में जैसा कि आप जानते हैं देहरादून का मंज़र जो है पेश किया गया है, यानी कि शायर जो है देहरादून घूम देहरादून घूमने के लिए गए रहते हैं तो वहाँ के मंज़र को देखते हैं और उसी पर वो नज़्म लिख देते हैं जिसका टाइटल दे देते हैं नज़्म मनाजिर कुदरत। ठीक है, दो सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कि चकबस्त का इंतकाल किस बीमारी में हुआ? तो जिस बीमारी से चकबस्त का इंतकाल हुआ था वो बीमारी था फालिज, यानी कि फालिज मार दिया था जिसकी वजह से चकबस्त का इंतकाल हो गया। पंचानवे तक दो सौ पंचानवे कंप्लीट और मात्र पाँच क्वेश्चन, चलिए फटाफट हम लोग कंप्लीट करते हैं। दो सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन है कि परवेज़ शाहदी की जाय पैदाइश क्या है? तो उनका जाय पैदाइश है लोधी कटरा, यानी कि लोधी कटरा में परवेज़ शाहदी पैदा हुए थे। ऑप्शन नंबर डी। दो सौ संतानवे नंबर क्वेश्चन की शौक लखनवी शायरी की इब्तदा किससे की है? तो शौक लखनवी जो है ना शेर व शायरी की इब्तदा किए थे गज़ल से। तो option number C is the correct answer. ठीक है, next question, question number two hundred ninety eight, दो सौ अंठानवे नंबर सवाल कि कौन मशहूर शायर मसफ़ी के शागिर्द थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा, और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, आतिश के शागिर्द। आतिश जो थे ना वो मसफ़ी के शागिर्द थे। कौन मशहूर शायर मसफ़ी के शागिर्द थे? तो वो थे आतिश। आतिश शागिर्द यानी कि स्टूडेंट थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अहमद फ़िराज़ का ताल्लुक किस मुल्क से है? तो अहमद फ़िराज़ का ताल्लुक है जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान से। Option number C is the correct answer. अब आखिरी क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर है कि परवीन शाकिर किस हैसियत से मशहूर हैं? तो परवीन शाकिर वो एक गज़ल गो की हैसियत से मशहूर हैं, यानी कि गज़ल लिखा करती हैं।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है टेंथ क्लास के उर्दू का sampurn objective क्वेश्चन कंप्लीट। यानी कि आज का ये जो क्लास था ये महा मैराथन क्लास था, थोड़ा सा ये क्लास लंबा हुआ लेकिन हम लोग पूरा बुक आज के इस वीडियो में कंप्लीट कर लिए। कैसा लग रहा है आप लोगों को सारा क्वेश्चन जो कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कराई, समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में भी लिख कर बताएं कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आई है। और वीडियो को अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी लाइव क्लास हो या फिर वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।